एक लड़की अपनी साइकलोजिस्ट के प्याव में पढ़ती है। जब दोने एक दूसरे के साथ रहने लग जाते हैं तब उसे साइकलोजिस्ट के बारे में अजीब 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 चीज़े पता चलती है। जिसे चानल को सपोर्ट मिलता है। बीना किजी दरीके एकस्मिनेशन स्टार्ट करते हैं। जिसका नाम है क्लोई एक डॉक्टर के पास आई हुई थी। उसने इस टमक पेंस के बारे में बहुत सारे डॉक्टर को बताया हुआ है। यह डॉक्टर अब उसे कहती है कि तुमार साइकलोजिकल प्रॉल्म होगा। तो यह किसी साइकेडरिस के पास जाना चाहिए। उसके बात लॉक्टर सेजेशन लुईस के बात जाने वाली है। वो लुईस के पास गए और लुईस कुछ भी बात नहीं कर रहा था। तो लुई खुद अपनी बात स्टार्ट करती वो सब कुछ उससे बताती है। वो 25 यह की है अपनी कैट के साथ रहती है। आजकल वो जॉब लेस है पर आज अ मॉडल उसने बहुत सारे पैसे कमाये हुए थे तो उससे जादा वरी करने की ज़रूरत नहीं है। उसके कुछ लव अफेर्स थे और अब जादा कुछ सीरिय बहुत ही हर्ट कर रहा था। उसने इमेजिन किया था कि वो लुईस के साथ इंडिमेट हो रही है। अगले सेशन में बात करती है कि जब मैं छोटी थी तो मैं खुद कितनी ब्यूटिफुल हूँ यह दिखाना मुझे अच्छा लगता था। तो अपनी ब्यूटि सब को द ग्रांड फादर और ग्रांड मदर के साथ ही रही थी। इन दोनों ने मिलकर अब फिगर आउट कर लिया है। क्लोई को नहीं लगता कि उसकी मदर उसे प्यार करती है। इस वज़े से स्टमक पेंस आते हैं। अब थोड़ी दिन गुजर जाते हैं। और क्लोई को एक आर् उसे करना यह सही नहीं लगता। लूइस उसे हैता है इसी और को में तुम्हें रेफर करूंगा। क्लोई उसके फिर पास आए और इन दोनों ने एक दुजरे को किस कर लिया। इसके बाद और भी टाइम गुजर जुका है। क्लोई अब अपनी नए घर में शिफ्ट हो र करती थी उसकी कैट की डेट के बाद उसने कभी भी दूसरी कैट अडोब नहीं किये। घर में सब सामाज शिफ्ट करते हुए क्लोई ने लुईस के बैग में कुछ देखा। उसके पासपोर्ट पर अलग सा नाम लिखा हुआ था। इसके बारे में डिनर पर वो लुईस से बूशती है। लुईस कहता है कि मेरा नाम ज़रा वीर्ड था। यह जो अब मेरा नाम है यह लेने में ज़रा अच्छा लगता है। इसलिए मैं ने रखा हुआ है। रात में जब इंटिमेट होते हैं तो क्लोई लुईस से कहती है हमेशा मुझे सब कुछ सच बताना कोई चुपाना मत। एक दिन क्लोई जब अपने काम से वापस आ रहे थी तो एक जगा पर उसने लुईस को एक लड़की के साथ देखा। रात में इसी के बारे में उसने लुईस से बात की। लुईस कहता है कि मैं तो टौन के दूसरी तरफ था। उसको होस्पिटल बहुत ही दूर है तो उसका वहाँ होना इंपॉसिवल है। क्लोई को लगता है कि लुईस उस पर चीट कर रहा है। लुईस से समझाता है कल रात अच्छे से तुम्हें नीन ने आई थी शायद इसलिए तुम्हें वैसा लगा होगा। वो में नहीं था। क्लोई ने जीज जगा पर लुईस को देखा था। नेइस डे क्लोई वहाँ जाती है और वहाँ की नेम ब्लेट का फोटो निकाल कर लाती है। उस बिल्डिंग की यहाँ अभी एक साइकलोजिस्ट काम करता है। वो इसका नाम है पॉल। पॉल को कॉल लगाती है और उसकी एक अपॉंट्मेंट ले लुईस की दिखता है इसके बारे में वो पॉल से बात करते है। पोल कहता है कि लूईस मेरा च्लोई के हैं के क्लोय केती है और समझ जाता है कि यह सब जोट बोल रही है उसे कहता है कि जब तुम मुझे सच बोलोगी तब हम इस therapy को continue कर सकते हैं यह तुमें क्यों कर सकता हो उसे मालूम है कि Chloe की कोई भी sister नहीं है उसे लगता है कि उसकी कोई sister हो पर वो अकेली थी Chloe पर चीट गई और वहाँ से चली गई Chloe ज़रा frustrated थी कि लोईस ने अपने brother के वारे में उसे क्यों नहीं बताया वो उसे पूशती है तुम तुमारी family से मुझे क्यों नहीं मिलवा दे लोईस कहता है कि मेरे parents United States में है जब वो घर आएंगे तो मैं तुम्हें मिलवा दूँगा Chloe का फिर से pet दुखने लग गया था लोईस ने नोटिस किया उसे कहता है कि तुम्हें फिर से psychologist को दिखाना चाहिए एक दिन Chloe लोईस से बुशती है क्या तुम कभी wish नहीं करते है कि तुम्हारा कोई brother हो लोईस कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं मेरा childhood बहुत ही happy था ये जो भी सब dialogue से इस पर आप ज़रा ध्यान दीजिएगा movie के last में कि आपको ज़रा insight देश सकते हैं इसके बाद next scene में हम देखते है Chloe ने Lewis को सच बताने में मजबूर किया है कि उसने अपना नाम क्यों बदला था इस बार भी Lewis जूटी बोलता है इस बार Lewis कहता है कि मेरी father की एक company थी उसने बहुत बड़ा fraud हो गया था father की कोई भी गलती नहीं थी पर फिर भी उन्हें सजा भुगतनी पड़े रख लो Lewis को cat पसंद नहीं है इसकी neighbor का मानना है कि जैस आदमी को animals पसंद नहीं वो heartless है नेक सिन में हम देखते है कि Chloe फिर से Paul के पास आई हुई है उससे कहती है कि मुझे तुमारी help चाहिए मेरी problems को दूर करने के लिए पॉल उसे कहता है कि तुम अभी भी जूटी बोल रही हो तुमारे यहाँ आने का कुछ अलग reason है वो session यहीं खतम कर देता है Chloe जब वहाँ से जा रही थी तो उसने उसे kiss कर लिया रात में वो Lewis से जूट कहती है उसने actual में Lewis को बताया है कि उसकी psychologist एक woman है Lewis उस psychologist को पहचानता है रात में जब Lewis और Chloe intimate हो रहे थे तो वो Paul को भी वहाँ imagine करती है कि यह दोनों एक साथ उसके साथ intimate हो रहे थे और उसके भी दो parts बन चुके थे इसका meaning movie के last में आपको पता चलेगा अब next time जब Chloe Paul से मिलने के लिए तो directly उसे वो बेट तक लेकर आया Chloe से कहती है यह सब करने के लिए मैं नहीं आई हूँ उसे truth find करना है अपनी problems के बारे में जानना है Paul को पता है कि यह सब जूट है उससे attracted है तो directly उसके साथ वो intimate हो जाता है इसके बाद यह regularly intimate होते रहते हैं एक दिन जब यह intimate हुए तो Chloe को बहुत ही अच्छा लगा था Chloe कहती है कि मुझे इतना pleased कभी भी महसूस नहीं हुआ था Paul कहता है तो तुमने imagine तो कभी ना कभी किया ही होगा इसमें क्या फरक है यहाँ पर हम देख सकते हैं यह Paul के बाद से एक cat है इनकी इस पर discussion होती है और Paul कहता है कि actual में एक male cat है एक अजीब सी species है इस species में कभी भी male cat नहीं होते male cat होने का chance सिर्फ 1% होता है actual में जब एक cat womb में होते है तो वहाँ पर उसकी sister और वो यह दोनों twins होते है बाद में एक cat womb में ही अपने sister को absorb कर लेता है वो कहता है कि ऐसा हमारे humans के साथ भी होता है कभी कभी हम humans भी womb में ही हमारे sister को absorb कर लेता है बड़ा होने के बाद कई लोग को पता चलता है कि उनमें दो type के reproductive systems है Paul से मिलने के बाद जब Chloe घर पर आए तो वो उसकी neighbor ने उसकी cat को lose कर दिया था यह neighbor उसकी cat की तरह ही है यह देखकर वो डर जाती है neighbor उसकी cat की cat थी कि मेरी बेटी की मानसीख हालत अब सही नहीं है वो 20 साल की थी तभी सही मेंडर हॉस्पिटल में है रात में एक party थी जहाब और Luis Chloe को लेकर आता है Chloe एक कलीक से बुछती है क्या Luis की brother के बारे में तुम्ही कुछ पता है पर इस कलीक को उसके बारे में कुछ भी पता नहीं दूसरे को psychologist से इस बारे में वो बात करती है उनसे पुछती है क्या आपके पास कोई twins का case था इस परो गहते हैं twins के बीच कुछ connection हो सकता है वो कहते हैं एक बार हमारे पास ऐसा case था दोनों twins में कुछ connection था एक को जो मैसूस होता था वो यह दूसरे को भी पता चलता था यही इस party में Luis क्लोई के पास आता है एक lady की तरफ point करता है और कहता है क्या तुम उससे पहचानती नहीं क्लोई कहती की कुछ याद नहीं आ रहा Luis कहता है कि वो तुम्हारी psychologist है क्लोई यहाँ पर बहाना बनाती है वो कहती है कि मैंने बहुत ज़्यादा drink कर ली है इसलिए मैं उसे पहचान नहीं पाई जब वो घर पर जा रहे थे तो ज़्यादा बिनिंग की वज़े से क्लोई को उल्टी आ गए वो गाड़ी से नीचे उत्री पर उसे आगे पॉल दीख रहा था वहाँ से वो डर कर भागी और एक जगा पर टकरा कर नीचे गिर के लुईस फिर उसे घर लेकर आता है इसके बाद नेकसी में हम देखते हैं क्लोई जब पॉल के साथ इंटिमेट हो रही थी तो पॉल उसे पूछता है तुम्हारा बॉइफ्रेंड और में हम दोनों मैंसे ज़्यादा एट्रेक्ट टू कौन है क्लोई कहती है कि मैं डिसाइड नहीं कर पाती जब मैं तुम्हारे साथ होती हो तो उसके बारे में सोचती हो और जब उसके साथ तो तुम्हारे बारे में पॉल कहता है कि क्या वो भी मेरी तरह तुमसे इंटिमेट होता है या वर क्लोई को पता चल जाता है पॉल को लुइस के बारे में पता है वो कहता है कि मेरी तरह मेरा ब्रदर कभी भी तुम्हें क्यूर नहीं कर पाएगा वो अब Chloe को सिर्फ अपने लिए चाहता है वो कहता है कि Lewis हमेशा बहुत इखटिया ब्रदर था वो चाहता था कि मैं कभी भी उसकी लाइफ में ना हूँ उसने अब वे अच्यू कर लिया है राप में Chloe Lewis से बात करती है और कहती है कि मैं अब साइकोलाजिस्ट के पास नहीं जाने वाली Lewis कहता है कि तुम्हारा स्टमक पेंट अभी भी कंटिनू है तुम्हें हेल्प की जरूरत है तुम्हें अबने सेशन कंटिनू करने चाहिए Chloe कहती है कि हमेशा मैं उसके बारे में ही सोचती हूँ मुझे लगता है कि मुझे सिर्फ तुमारे बारे में सोचना चाहिए Lewis कहता है साइकलोजिस्ट के बारे में सोचना यह भी अच्छा साइन है अपनी थेरेपी तुम कंटिनू करो तो मैं बहुत बेनिफिट मिलेगा एक दिन Chloe और Paul बात कर रहे थे Paul Chloe को कहता है कि मैं Lewis से बड़ा हूँ हमेशा मैं उससे ताकदवर था मेरे चांसेस और सर्वाइवल यह हमेशा उससे अच्छे थे वो वीक है कुछ कल्चरस में जब ट्रीन्स पौन होते है में सो जो वीक होता है उसे वो लोग मार डालते है इसके बाद हम देखते हैं कि Lewis Chloe को डिनर पर लेकर आया हुआ है Chloe अब एड्मेट करती है कि थेरीवे पर जाना उसके लिए अच्छा था Lewis आज बहुत ही खुश है और उसे शादी के लिए प्रपोस करता है Chloe भी इसके लिए मान जाती है आज रात जब यह इंटिमेट होते हैं तो Chloe बेड में डॉमिनेंट थी उसने चेक किया तो अब वो प्रेगनेंट है नेक्स टाइम जब वो पॉल से मिलनी के लिए आई तो इसके बारे में उसने उससे बता दिया पॉल कहता है तो वरी करने की कोई भी ज़रूत नहीं है मैं और मेरे ब्रेदर में सेम जीन से तो कोई भी फरक नहीं पड़ेगा Chloe पॉल से कहती है कि तुम दोनों में क्या हुआ था उससे अब पूरा टूथ जानना है पॉल कहता है कि तुम रूइस से ही पूछ लो वो मुझे हिट करता है इस बात पे इन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो गया Chloe फिर डॉक्टर के बास सोनोग्राफी करने के लिए आई हुई थी डॉक्टर उसके पैट में बेबी को ढूणनी पाते वो पॉल को इग्नोर करने लग गई थी और उसे मिलने के लिए नहीं जाती कॉल उसे मिलना जाता है उसे कॉल करकर बताता है कि मैं तुम्हें अभी के अभी चाहता हूँ Chloe मानने नहीं वाली एक दिन Chloe अपने जॉब पर थी तो वहाँ पर लुईस आया उसे कहता है कि चलो मैं तुम्हें लंच के लिए लेकर जाता हूँ Chloe जिस म्यूजियम में काम करती है उसका थीम फ्लेश अन ब्लर्ड है अलग-अलग अजीव सी चीज़ें यहां हम देख सकते हैं लंच पर लुईस ने Chloe को उसकी कैट का एक निकलेज दिया यह जब किस करते हैं तो Chloe को पता जलता है कि लुईस नहीं तो पॉल है उसे कहती है कि मेरे एक फ्रेंड से मिली थी जिसका नाम था सैंड्रा पर लुईस इस पर कुछ भी रिस्पॉंड नहीं करता इसके बाद वो लुईस के सब सामान में देखनी लग जाती है और उसमें एक निउस्पेपर का टीम है उसी सैंड्रा का नाम मिलता है उसका एड्रेस भी उसे मिल चुका था तो सैंड्रा को देखनी के लिए उसके घर पर आए सैंड्रा की मदर ने उसे कहा कि सैंड्रा अब कही चल फिर नहीं सकते क्लोई ने सैंड्रा को देखा पर वो totally unresponsive है अब हुआ क्या था इसके बारे में वो Sandra की मदर से पुछती है Sandra की मदर कहती है कि Lewis और Sandra relationship में थे Paul बहुत ही घटी आदमी है और वो भी Sandra को चाहता था एक दिन उसने pretend किया कि वो Lewis है और उसने उसका रेप किया इस incident के बाद Paul ने Sandra को छोड़ दिया था Sandra डिस्टाब हो गए और उसने खुद कुशी करने की कोशिश किया इसी बज़े से अब ये उसका हाल है रात में Chloe अकेली थी और उसे लग रहा था कि नीचे Paul है वो फिर अपने नेवर के पास आकर सूग गई इसके बाद Chloe Lewis को confront करती है कि तुमने Sandra को छोड़ क्यों दिया था Lewis कहता है कि Sandra हमेशा Paul से प्यार करती थी क्या तुम्हें पता है कि वो pregnant भी थी है उसने सिर्फ मुझे use किया था ये जो confrontation था कि Chloe अपने सबने में देख रही थी जगने के बाद वो directly पॉल के पास आई पॉल को confront करती है पॉल कहता है कि Sandra एक घटिया लड़की थी उसने Sandra के साथ जोबे किया कि उसे गलत नहीं लगता वो Chloe से कहता है कि जब मैं अब तुम्हें देख रहा हूँ तो तुम्हें भी मुझे Sandra ही दिखती है Chloe बहुत ही गुसा थी और वो पॉल से थोड़ी से डरती भी है तो अपने साथ उसने गन लाई थी एक गन उसने पॉल पर लगाए पॉल उससे बुछता है या तो मैं हंडेट वर से मालूम है कि मैं लुईस हूँ या पॉल अंदर से लुईस भी पहार आ गया Chloe डिसाइड नहीं कर पाई कि कौन सा कौन है उसने इन में से एक पर गन चलाई अचानक से उसका पेट दुखने लग गया उससे ब्लीडिंग होने लग गयी तो से फिर हॉस्पिटल में ले जा जाता है यहां में पता चलता है कि Chloe जब सेंडरा की मदर को मिलने के लिए गई हुई थी जो मदर हमने देखी थी यह एक्चॉल में Chloe की मदर है Chloe प्रेगनन्ट थी ही नहीं जब वो अपनी मदर की वूम में थी तब उसके साथ उसकी ट्वीन सिस्टर भी थी उसने अपनी ट्वीन सिस्टर को एबज़ॉव कर लिया Chloe के पेट में एक सिस्ट थी यह सिस्ट उसकी सिस्टर को उसने एबज़ॉव किया था इसी वज़े से थी इस सिस्ट के हम इमेज देखते है तो Chloe की मुजियम के आर्ट से है मैच करती है Chloe अब जरा ठीक है और लुईस और इसकी मदर उसे मिलनी के लिए जाते है Chloe को बहुत गिल्टी लगता है तो उसने अपनी सिस्टर को मार डाला लुईस कहता है कि ऐसा नहीं होता इसमें उसके कोई भी गलती नहीं है जब रात में Chloe और लुईस इंटिमेट होते है तो अपनी सिस्टर जिसका नाम उसकी मदर सैंडर रखने वाली थी इसे को मीरर में देखती है यह यह मुवी एंड हो जाती है अब मुवे में हमें जो दिखाया क्या है लुईस और पॉल यह सब उसकी इमेजिनेशन थी एक्च्वल में लुईस रियल था और उसका प्रदर पॉल जो एक डॉमिनेट कैरेक्टर है उसे जो जाईए वो चेन लेता है यह सब क्लोई की इमेजिनेशन थी उसे हमेशा से गिल्टी लग रहा था उसने अपनी सिस्टर को मार डाला इसलिए वो सब इमेजिन कर रही थी वो सैंडरा को मिलने के लिए गए उसे लगा कि पॉल ने उसके साथ बहुत ही गलत किया है पॉल यह क्लोई का ही एक रिफलेक्शन था वो अपने आपको पॉल की तरह इक घट्या इंसान समझती थी इसी वाइचे से सैंडरा और क्लोई की मदर एक ही है अब फिर से में क्लेर करता हूं कि सैंडरा क्लोई की सिस्टर थी जो वूम में ही मर चुगी थी क्लोई पॉल को इमेजिन कर रही थी पॉल ने सैंडरा के साथ कुछ गलत किया यह भी सब कुछ उसका इमेजिनिशन था मुवी के लास्ट में हमें दिखाया गया है क्लोई सैंडरा को देख रही है क्लोई को अभी भी लगता है कि सैंडरा उसके साथ ही है इसी तरी कैसे मुवी एंड होती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बैन इंटोविशन आइकोन दबने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुविए के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया